नमस्कार, NewsClick में आपका एक बार फिर से स्वागत है। आप देख रहे हैं हमारा बहुत ही खास कार्यक्रम इतिहास के पन्ने मेरी नज़र से। कुछ दिन पहले बहुत ही डेफिनेटिव हेडलाइंस मेनस्ट्रीम मीडिया में छाए रहे। Gyanvapi केस, हिंदू पक्ष में फैसला, जानिए अब क्या हो सकता है। हिंदू पक्ष की बड़ी जीत, First hurdle crossed says VHP. Hindu petitioners win a big step in Varanasi court. जैसे ही जज ने सुनाया फैसला, वकीलों ने हर हर महादेव के लगाए जयकारे। एक हेडलाइन ने तो अति कर दिया, कागज नहीं दिखाएँगे, सर्वे से डराएँगे। संकेत मदरसों का सर्वे था और gyanvapi परिसर में एक और सर्वे की मांग की दिशा पे था। लेकिन ये जानने के अलावा कि इस दौर में हिंदू पार्टीज ने जीत हासिल की, क्या आप जानते हैं वास्तव में क्या हुआ है, क्या मुद्दा था और क्या फैसला है जिसकी सराहना की जा रही है? पहली बात जो आपको जाननी चाहिए वह ये है कि यह फैसला Varanasi डिस्ट्रिक्ट जज अजय कृष्ण विशेश्वर का था। जिन कोर्ट्स में अब तक gyanvapi मस्जिद परिसर को लेकर जो केसेस चल रहे थे उनमें से ये सबसे लोअर कोर्ट्स में से है। अदालत ने वास्तव में अंजुमन इंतजामिया मस्जिद Varanasi द्वारा दायर एक याचिका खारिज कर दिया। अंजुमन ने अपने एप्लीकेशन में कहा था कि जो पिटीशन पाँच हिंदू महिलाओं ने दायर की थी अगस्त 2021 में, वो मेंटेनेबल नहीं है। नॉन मेंटेनेबल होने का कारण अंजुमन ने क्लेम किया था कि तीन कानूनों की वजह से है। Gyanvapi मस्जिद के कैरेक्टर में बदलाव नहीं किया जा सकता है। जो तीन कानून लिखवाए उन्होंने वो थे places of worship act of 1991, the Waqf act of 1995 और UP Shri Kashi Vishwanath temple act of 1983। दरअसल पाँच महिलाओं का इस समूह ने पिछले साल Varanasi के एक सिविल जज के सामने अपना पिटीशन फाइल किया था। याचिका में मांग थी उन्हें रोजाना gyanvapi मस्जिद के भीतर देवी श्रृंगार गौरी, गणेश भगवान और अन्य देवताओं की पूजा करने की अनुमति दी जाए। इससे पहले कि हम और आगे बढ़ें, आइए ये समझने की कोशिश करते हैं कि ये पाँच महिलाएँ कौन हैं, वे अचानक इस केस से कैसे इन्वॉल्व हो गए, क्या वे अपने इनिशिएटिव पर काम कर रहे हैं या किसी राजनीतिक रणनीति के तहत वो इन्वॉल्व हुए हैं।
पाँच महिला पिटिशनर्स दिल्ली की राखी सिंह और Varanasi के, बाकी चार Varanasi के हैं, लक्ष्मी देवी, सीता साहू, मंजू व्यास और रेखा पाठक हैं। दिल्ली की राखी सिंह इस केस की मुख्य ड्राइवर हैं। इस मामले में उनकी दिलचस्पी विश्व वैदिक सनातन संघ से उनके संबंध के कारण उत्पन्न हुई। उनके चाचा संघ के अध्यक्ष हैं। ये संघ अब इस स्पेशल पिटीशन का कोऑर्डिनेशन कर रहा है। मजेदार बात तो यह है कि जब से gyanvapi मामले की सुनवाई शुरू हुई है, राखी सिंह ने ना तो कोर्ट में हाजिरी लगाई है और ना ही केस शुरू होने के बाद से उन्होंने मीडिया से कोई भी बात की हो। तो सवाल यह उठता है कि क्या वे केवल एक प्रॉक्सी हैं? चार अन्य महिलाओं में से लक्ष्मी देवी के पति Varanasi के विश्व हिंदू परिषद के वरिष्ठ नेता हैं। उन्होंने पत्रकारों से कहा कि उन्होंने पाँच महिलाओं को याचिका दायर करने के लिए प्रेरित किया। मुझे यकीन है आप कनेक्शन समझ गए होंगे और यह कि ना केवल Gyanvapi मस्जिद और मथुरा में शाही ईदगाह का मामला, बल्कि पूरे भारत में अनगिनत मस्जिदों को हटाने या ध्वस्त करने का एक ग्रैंड डिजाइन का ये केस हिस्सा है। पिक्यूलियर बात तो ये है कि 22 सितंबर से इन पाँच महिलाओं के इस याचिका पर डिस्ट्रिक्ट कोर्ट सुनवाई करना चाहती है। साथ ही सुप्रीम कोर्ट अक्टूबर से places of worship act of 1991 के खिलाफ पिटिशंस को टेकअप करेगा। संघ परिवार का ग्रैंड प्लान और स्पष्ट हो जाता है यदि आप इस तथ्य को ध्यान दें कि प्लेसेस ऑफ वर्शिप एक्ट के खिलाफ जो मुख्य याचिका है वो एक बीजेपी के सदस्य ने दायर किया है, जो सुप्रीम कोर्ट के वकील भी हैं। पहले से ही मथुरा में शाही ईदगाह के खिलाफ मामले लिस्टेड हैं और निश्चित रूप से ताजमहल पर भी मामला फिर से खोल दिया जा सकता है। तो सवाल ये उठता है कि क्या हम 2024 के चुनाव के पहले तक और शायद उसके बाद भी इसी तरह से केस पर केस की चेन देखते रहेंगे? क्या हिंदुस्तान की जनता सरकार की परफॉर्मेंस और उनके लाइवलीहुड कंसर्न्स के बेसिस पर अब दोबारा फिर कभी वोट नहीं डालेंगे?
Gyanvapi मस्जिद को लेकर केसेस मल्टीपल लेवल्स पर चल रहे हैं। हाई कोर्ट में केसेस की एक मेज या यूँ समझिए कि एक जाल जैसी है और इसको अनरावल नहीं कर सकते तो शायद आप इस डायबॉलिक लीगल ऑर्केस्ट्रा को कॉम्प्रिहेंड नहीं कर पाएँगे। इससे पहले कि हम इस लीगल भूल भुलैया में प्रवेश करें, दो तथ्य हैं जिन्हें हमें ध्यान से रखना होगा या यूँ कहिए कि ध्यान में रखना होगा। पहली बात, आधुनिक Banaras या काशी सिक्सटीन सेंचुरी के अंत और ट्वेंटियथ सेंचुरी की शुरुआत के बीच materially as well as imaginatively reconstruct हुआ था। मंदिरों, मठों, मकानों और घाटों से सजाया गया था। दूसरा तथ्य यह है कि ब्रिटिश राज्य के दौरान मंदिर, मस्जिद परिसर स्थानीय हिंदुओं और मुसलमानों के बीच में कई कानूनी मुकदमे और दंगों का बारहमासी संघर्ष का स्थल में बदल गया था। 1941 में इलाहाबाद के उच्च न्यायालय ने एक निर्णय के अनुसार उसमें लिखा था, From the year 1854 there are a series of orders of various courts and officials which show that Hindus and Muslims were making attempts to encroach upon each other's rights. जब भारत स्वतंत्र हुआ तो हिंदू और मुसलमान समूह मंदिर और मस्जिद के कंट्रोल में थे। नवंबर 1959 में राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघ की अखिल भारतीय प्रतिनिधि सभा, जो सबसे बड़ी डिसीजन मेकिंग बॉडी है, उसने एक प्रस्ताव या रेजोल्यूशन पास किया। प्रस्ताव में यूपी सरकार से काशी विश्वनाथ मंदिर हिंदुओं को कोट अनकोट लौटाने को कहा। मूल रूप से इसका मतलब था कि मुसलमानों से मस्जिद छीनकर पूरे परिसर को हिंदुओं को दे दिया जाना चाहिए। लेकिन उसके बाद और कुछ नहीं हुआ, मामला ठंडा पड़ गया। हिंदू और मुसलमानों ने दोनों श्राइन्स को के कोएग्जिस्टेंस के साथ समझौता कर लिया। 1984 से विश्व हिंदू परिषद और संघ परिवार के दूसरे जो एफिलिएट्स थे, इन्होंने मस्जिदों को रिक्लेम करने के लिए एक नेशन वाइड अभियान शुरू किया और उसके केंद्र में अयोध्या होता था। उनका दावा था कि ये सारे के सारे जो मस्जिद हैं, ये दरअसल हिंदू मंदिरों को तोड़कर बनाया गए, बनाए गए थे। सुरक्षा बढ़ा दी गई इसके बाद और मुसलमान कभी कभार ही इसके बाद से मस्जिद का, मैं Gyanvapi मस्जिद की बात कर रहा हूं, उसका इस्तेमाल बस कभी कभार ही कर पाए। लेकिन 1991 तक Varanasi के सिविल कोर्ट में केस दर्ज नहीं किया गया था। जब हुआ तो तीन हिंदू देवताओं, शिवजी, श्रृंगार गौरी और गणेश भगवान की ओर से दायर किया गया। डिमांड थी मंदिर के पुनर्निर्माण की सुविधा के लिए पूरी साइट को हिंदू समुदाय को सौंपा जाए। अंजुमन इंतजामिया मस्जिद डिफेंडेंट्स में से एक थे और इस संगठन ने कहा कि याचिका प्लेसेस ऑफ वर्शिप एक्ट का उल्लंघन करती है। यह एक्ट स्पष्ट रूप से अदालतों को किसी भी मुकदमे पर विचार करने से रोकता है जो पूजा स्थलों को परिवर्तित करने की मांग करता है। लंबे समय तक कुछ फर्दर डेवलपमेंट्स नहीं हुए। फाइनली जून 1997 में छह साल बाद Varanasi सिविल कोर्ट ने सुनवाई शुरू की। कुछ महीनों के बाद सिविल कोर्ट ने कहा कि ये जो सूट है ये प्लेसेस ऑफ वर्शिप एक्ट से बार्ड हो गया है, मतलब सुनवाई नहीं हो सकती है। पिटिशनर्स ने डिस्ट्रिक्ट कोर्ट में रिव्यू पिटिशन दायर किया। डिफेंडेंट्स ने भी ऑब्जेक्शंस रेज किए। डिस्ट्रिक्ट कोर्ट ने सारे पिटिशंस को क्लब करके सिविल कोर्ट को फिर से सुनवाई करने को कहा। अंजुमन ने इलाहाबाद हाई कोर्ट को फिर से अप्रोच किया और उसने अक्टूबर 1998 में प्रोसीडिंग्स पर स्टे लगा दी। 22 साल के बाद अचानक से सिविल कोर्ट ने सुनवाई प्रारंभ कर दिया 2018 में। यह तब संभव हुआ जब पिटिशनर्स ने 2018 का एक सुप्रीम कोर्ट के फैसले को साइट किया। उस सुप्रीम कोर्ट के जजमेंट में कहा गया था कि अगर एक्सप्लिसिटली स्टे एक्सटेंड नहीं की गई हो तो प्रीवियस ऑर्डर छह महीने से ज्यादा तक उसका जीवन काल नहीं हो सकता है। अंजुमन ने हाई कोर्ट में हियरिंग की रिकमेंसमेंट के खिलाफ फिर से एक याचिका दायर की और उस पर उनको स्टे मिल गया। पिटीशन में प्लेसेस ऑफ वर्शिप एक्ट से केस बार्ड होने की बात भी उठाई। कोर्ट ने अपना जजमेंट रिजर्व करके रखा है, लेकिन Varanasi की अदालत ने पीछे से अप्रैल 2021 में आर्कियोलॉजिकल सर्वे ऑफ इंडिया को सर्वे करने के लिए आदेश जारी कर दिए, वो भी एक हिंदू प्ली के मिस्चीवियसली उसको स्वीकार करके। इस पर भी हाईकोर्ट ने स्टे लगाई, इस बार इनडेफिनिट। लेकिन फिर से बैकडोर से अगस्त 21 में पाँचों महिलाओं ने अपनी याचिका दायर की दूसरे कोर्ट में। मई 2022 में स्थानीय अदालत ने वीडियो सर्वे की अनुमति दी। आप इसके बारे में जानते हैं क्योंकि हाल ही में हुआ था और मीडिया में बहुत छाया रहा। सो कॉल्ड शिवलिंग मिला और मस्जिद के वुजू खाना को सील कर दिया गया।
अंजुमन ने सुप्रीम कोर्ट को अप्रोच किया। अब देश के सर्वोच्च न्यायालय की बारी थी एक क्वेश्चनेबल आदेश देने की। अपने ऑर्डर में ये तर्क देते हुए कि वीडियोग्राफी बंद नहीं किया, कि प्लेसेस ऑफ वर्शिप एक्ट 1991 के तहत पूजा स्थल के धार्मिक चरित्र का पता लगाना वर्जित नहीं है। माननीय जजेस से ये पूछा जाना चाहिए, पता लगाकर क्या करेंगे अगर आप बदल नहीं सकते हैं प्लेसेस ऑफ वर्शिप एक्ट के तहत। जजेस ने पाँच महिलाओं की याचिका को सिटी कोर्ट से जिला अदालत में शिफ्ट कर दिया, जो अब मस्जिद के अंदर दैनिक प्रार्थना के लिए पिटीशन की सुनवाई करेगी। तो ये है कहानी, Gyanvapi मस्जिद पर पेंच कैसे कसा गया। एआईएमआईएम के नेता असदुद्दीन ओवैसी ने इस फैसले के बाद कहा कि हिंदुस्तान 1980-1990 के दशकों में फिर लौट जाएगी, जब ये उस पीरियड का संकेत किया जब अयोध्या आंदोलन बहुत जोर पकड़ रहा था। वही होगा, केस पर केस और एक हिंदू पक्ष की जीत के बाद एक और जीत का ऐलान मेन स्ट्रीम मीडिया में किया जाएगा। सुप्रीम कोर्ट ने अपने अयोध्या फैसले में प्लेसेस ऑफ वर्शिप एक्ट के बारे में बहुत ग्लोइंगली बात की थी। सवाल यह है कि क्या यही कोर्ट अब इसके उल्लंघन की अध्यक्षता करेगा और फिर इसे अनकॉन्स्टिट्यूशनल घोषित करेगा। नमस्कार।